तो नमस्कार दोस्तों, चलिए आज की इस वीडियो में आप सभी का स्वागत है। Jewar airport संबंधी एक लेटेस्ट अपडेट आप सभी को दी जाएगी, वो भी काफ़ी लंबे समय बाद। दोस्तों, जैसा कि आप लोग जानते होंगे, लॉकडाउन के चलते jewar airport का जो कार्य है वो पूरी तरीके से रुक गया था, तो वो पूरे तरीके से दोस्तों दोबारा शुरू होने की उम्मीद जताई जा रही है। अब यहाँ पर आप सभी को jewar airport प्लस दोस्तों आप सभी से अनुरोध है, जो आपके लिए किसानों के लिए जो अन्य जो इन्फॉर्मेशन दी जाती है सभी को आप लोगों को देखना है ए टू जेड सारी वीडियोस को, तभी इंटरेस्ट आएगा भाई काम करने में। आप ये मत सोचिएगा भाई jewar airport की वीडियो देख ली और वीडियो आपने नहीं देखी, सबको देखना होगा आपको, वरना दोस्तों jewar airport का काम भी बैन कर दिया जाएगा, ठीक है। तो दोस्तों सभी लोगों को और सभी से रिक्वेस्ट है, सभी देखिए आप लोगों के लिए वीडियो दी जाती हैं, किसानों से रिलेटेड ही वीडियो रहती हैं और कोई वीडियो दूसरी रहती नहीं है। तो ज्यूरिख एयरपोर्ट इंटरनेशनल एजी को jewar airport के विकास के लिए गृह मंत्रालय से सुरक्षा मंजूरी मिल गई है। इसके साथ ही अब इसके निर्माण कार्य का रास्ता साफ हो गया। लॉकडाउन के बाद शीघ्र ही निर्माण कार्य इसका प्रारंभ हो जाएगा और ये बोला है दोस्तों डॉक्टर महेश शर्मा जी ने। jewar airport को गृह मंत्रालय की एनओसी मिल गई है। जेवर में प्रस्तावित नोएडा इंटरनेशनल एयरपोर्ट के लिए गृह मंत्रालय ने सुरक्षा संबंधी अनापत्ति प्रमाण पत्र यानी एनओसी दे दी है। इससे ज्यूरिख एयरपोर्ट यानी इंटरनेशनल एजी और प्रदेश सरकार के बीच अनुबंध होने का रास्ता साफ हो गया है। यूपी नागरिक उड्डयन विभाग के प्रमुख सचिव एसपी गोयल ने मंगलवार को ट्वीट कर यह जानकारी दी। गोयल ने बताया कि केंद्र सरकार ने सिक्योरिटी क्लियरेंस के लिए ज्यूरिख कंपनी की तरफ से गठित सोशल पर्पस व्हीकल कंपनी और नोएडा इंटरनेशनल एयरपोर्ट लिमिटेड नियाल ने 27 जनवरी को आवेदन किया था। इस बीच कोरोना वायरस के कारण लॉकडाउन होने से क्लियरेंस अटक गया था। अब विमान सेवा शुरू होने पर ज्यूरिख कंपनी के अधिकारी भारत आकर करार कर सकते हैं। इसके बाद 29,560 करोड़ रुपए के एयरपोर्ट के निर्माण की नींव रखी जाएगी। इस एयरपोर्ट से 2030 में उड़ान शुरू होने सॉरी 2023 में उड़ान शुरू होने का लक्ष्य रखा गया है। देखिए दोस्तों, ये कहा है हमारे डॉक्टर महेश शर्मा जी जो कि सांसद हैं, ठीक है। तो दोस्तों मुझे लगता तो है नहीं कि 2023 में उड़ान शुरू हो पाएगी, क्योंकि अभी तो ये आंकड़ा ही बढ़ता जा रहा है लॉकडाउन का। अब मैं आपको यहाँ पर बता दूं कि jewar airport से संबंधित डेली अपडेट यहाँ पर आप सभी को दी जाएगी, जैसे पहले दी जाती थी। फिर से कार्य दोस्तों हम स्टार्ट करेंगे। आप सभी से अनुरोध है सभी वीडियो सभी लोग देखेंगे ए टू जेड, ठीक है। Thanks for watching, have a great day.